Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। दोस्तों आज है 15 जुलाई 2022, तो आज हम 15 जुलाई से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन होंगे उनको आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एडिशनल जानकारी भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं, तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, लास्ट तक सुनिएगा। लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसी लेक्चर से रिलेटेड, तो उनके जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Studykar को फॉलो कर लें और बेल आइकॉन जरूर दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ मिल जाएगा टेलीग्राम पर, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां से आप इसका पीडीएफ आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का मोटिवेशन देखते हैं दोस्तों। आज का मोटिवेशन है, हर छोटा बदलाव बड़ी कामयाबी का हिस्सा होता है। जी हाँ दोस्तों, जीवन में छोटे-छोटे बदलाव जरूर करिए, आपको बड़ी कामयाबी जरूर मिलेगी। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। चीन और किस देश के द्वारा सी गार्डियंस टू समुद्री अभ्यास आयोजित किया गया है? तो दोस्तों जो सी गार्डियंस समुद्री अभ्यास है ये चीन और पाकिस्तान के बीच आयोजित किया गया है। तो जो चाइना की नेवी है जिसका नाम है चीनी पीपुल्स लिबरेशन आर्मी नेवी, और जो पाकिस्तानी नेवी है उसके बीच ये अभ्यास शुरू किया गया है। और यह अभ्यास जो है शंघाई में जल और हवाई क्षेत्र में आयोजित किया गया है। दोस्तों इसका उद्देश्य है रक्षा सहयोग को बढ़ावा देना और दोनों देशों की नौसेनाओं की क्षमताओं को बढ़ाना। ठीक है दोस्तों, यहां पर अभ्यास की बात आई है तो हम कुछ अभ्यास डिस्कस करते हैं भारत और अन्य देशों के बीच में। तो जैसे वायुसेना अभ्यास है डेजर्ट नाइट, ये भारत और फ्रांस के बीच आयोजित होता है। बोंगो सागर जो कि अभी हाल ही में आयोजित हुआ है, यह एक नौसैनिक अभ्यास है, इसमें भारत और बांग्लादेश की नौसेना ने हिस्सा लिया था। इंद्र अभ्यास जो है वो भारत और रूस के बीच होता है। शाहीन चीन और पाकिस्तान के बीच होता है। सूर्य किरण भारत और नेपाल के बीच होता है। वरुण फ्रांस और भारत के बीच होता है। कोंकण भारतीय नौसेना और ब्रिटेन की रॉयल नेवी के बीच होता है। गरुड़ शक्ति भारत और इंडोनेशिया के बीच, मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका के बीच, और कोप अभ्यास जो है ये भारत और अमेरिका के बीच होता है। तो दोस्तों ये सभी अभ्यास भी आप नोट जरूर कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। बर्मिंघम वर्ल्ड गेम्स 2022 में अभिषेक वर्मा और ज्योति सुरेखा बेन्नम ने तीरंदाजी में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों जो बर्मिंघम वर्ल्ड गेम्स है 2022 के, इसमें अभिषेक वर्मा और ज्योति सुरेखा ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। कौन सा मेडल दोस्तों? ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। ठीक है, तो एशियाई खेलों की तीरंदाजी स्वर्ण विजेता कौन है? अभिषेक वर्मा और ज्योति सुरेखा बेनम। तो उन्होंने बर्मिंघम अलबामा अमेरिका में विश्व खेल 2022 में कांस्य पदक यानी ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। दोस्तों, इन दोनों लोगों की जोड़ी ने यानी अभिषेक वर्मा और ज्योति सुरेखा बेनम की जोड़ी ने एशियाई गेम्स में गोल्ड मेडल भी हासिल किया था। अब हम बात करते हैं बर्मिंघम वर्ल्ड गेम 2022 की। तो इसकी शुरुआत जो है 1981 से की गई थी। तो दोस्तों 1981 में प्रतियोगिता के शुरू होने के बाद तीरंदाजी में भारत ने पहला मेडल जीता है और कुल मिलाकर के भारत ने छह मेडल जीते हैं। इससे पहले भारत ने दोस्तों बर्मिंघम वर्ल्ड गेम 2022 में बैडमिंटन में सॉरी 2022 में नहीं, ओवरऑल की बात कर रहे हैं, तो बैडमिंटन में, स्नूकर में और पावर लिफ्टिंग में मेडल जीत चुके हैं और तीरंदाजी में 2022 में पहली बार मेडल जीता है। दोस्तों यहाँ पर स्पोर्ट्स की बात आई है तो स्पोर्ट्स से जुड़े हुए जो भी Current Affairs के क्वेश्चन हैं उनको हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी के इतिहास में लगातार तेरह मैच जीतने वाले पहले कप्तान कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है रोहित शर्मा। जॉनी बेयरस्टो और मैरीजॉन कैप ने अभी हाल ही में कौन सा अवार्ड जीता है? तो दोस्तों इन दोनों ने ICC cricket of the month का अवार्ड जीता है जून माह का, ठीक है। जिगोन शतरंज मास्टर्स का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है डी गुकेश ने। फिनलैंड में 100 मीटर स्प्रिंट में गोल्ड मेडल किसने हासिल किया है? तो चौरानवे साल की दादी भगवानी देवी डागर ने। 2022 का ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स का खिताब किसने जीता है? कार्लोस सैंज जूनियर ने। तो दोस्तों ये पॉइंट जो है वो आप नोट कर लें, ये स्पोर्ट्स से जुड़े हुए Current Affairs के क्वेश्चन हैं जो अभी हाल ही में चर्चा में रहे हैं। अगला प्रश्न है, अर्न विद लर्न योजना किस राज्य में शुरू की गई? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो दोस्तों यह जो योजना है ये त्रिपुरा में शुरू की गई है। तो अर्न विद लर्न योजना किस राज्य में शुरू की गई है? त्रिपुरा में शुरू की गई है। तो त्रिपुरा सरकार ने कोविड 19 के प्रकोप के बाद स्कूलों से बाहर हो चुके लोगों को, यानी जो स्टूडेंट हैं उनको वापस लाने के लिए अर्न विद लर्न नाम से एक नई योजना शुरू की है। यह योजना जो है विद्यालय चलो अभियान या चलो स्कूल चलते हैं का एक पार्ट है। ठीक है दोस्तों, महामारी के दौरान यानी कोविड 19 के दौरान 6 से 14 आयु वर्ग के लगभग 9000 छात्रों ने स्कूल छोड़ दिया था। तो दोस्तों इन 9000 छात्रों को फिर से वापस लाना, फिर से स्कूल लाना सरकार का लक्ष्य है। ठीक है, इसके लिए सरकार के द्वारा कुछ प्रोत्साहन राशि भी दी जाएगी, यानी पाँच सौ रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाएगी अगर वो बच्चे फिर से स्कूल पढ़ने के लिए आते हैं। बात आई है त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? तो त्रिपुरा की कैपिटल है अगरतला। त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर कौन है? माणिक साहा है। कौन है दोस्तों? माणिक साहा। त्रिपुरा के राज्यपाल कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य हैं।
रियांग जमातिया नामक जनजातियां जो हैं वो किस राज्य में पाई जाती हैं? तो वो त्रिपुरा में पाई जाती हैं। दोस्तों अभी हाल ही में खारची उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो ये त्रिपुरा में शुरू हुआ है। तो ये त्रिपुरा से जुड़े हुए कुछ सवाल हैं। अब हाल ही में कुछ Current Affairs के क्वेश्चन भी डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पास करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? राजस्थान है। नारी को नमन योजना किस राज्य में शुरू की गई है? हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई है। देश के सबसे युवा स्पीकर किस राज्य में बने हैं? तो ये महाराष्ट्र में बने हैं। कौन बने हैं? राहुल नार्वेकर बने हैं। काशी यात्रा योजना किस राज्य में शुरू की गई है? कर्नाटक में शुरू की गई है। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट जो है वो नोट कर लें, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, किस देश की सरकार ने पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को मरणोपरांत supreme order of the chrysanthemum से सम्मानित करने का निर्णय लिया है? तो दोस्तों ये जापान की सरकार जो है उसने ये निर्णय लिया है कि पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को मरणोपरांत supreme order of the chrysanthemum से सम्मानित किया जाएगा। ठीक है, अगर हम इस पुरस्कार की बात करें यानी supreme order of the chrysanthemum की, तो यह जापान का सर्वोच्च सम्मान है। जिस प्रकार से हमारे यहाँ भारत रत्न होता है उसी प्रकार से जापान में सुप्रीम ऑर्डर ऑफ क्राइसेंथम होता है। ठीक है दोस्तों, तो जापान के संविधान के तहत जापान के यह सम्मान पाने वाले चौथे पूर्व प्रधानमंत्री हैं। ठीक है दोस्तों, तो जापान के सम्राट मेजी ने 1876 में grand cordon of the order की स्थापना की थी। ठीक है दोस्तों, शिंजो आबे की 8 जुलाई 2022 को उस समय हत्या कर दी गई जब वह नारा शहर में एक जनसंख्या जनसभा को संबोधित कर रहे थे। तो उस दौरान हमलावर ने उन पर हमला किया, पीछे से गोली मार दी, जिसके कारण इलाज के दौरान उनका निधन हो गया था। शिंजो आबे जापान के इतिहास में सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहे हैं। तो ये पॉइंट जो है वो नोट करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, हाल ही में चर्चा में रहे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। Order of the rising sun पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये नारायण कुमार को दिया गया है। मिसेज यूनिवर्स डिवाइन का खिताब किसने जीता है 2022 का? ये जीता है पल्लवी सिंह ने। फील्ड्स मेडल हाल ही में किस महिला को दिया गया है? तो मेरीना व्यापजोव्स्का जो है, जो कि यूक्रेन की हैं, उन्हें फील्ड मेडल दिया गया है। फील्ड मेडल को याद रखिएगा, गणित का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। मिस इंडिया 2022 का खिताब किससे मिला है? तो सिनी सेट्टी को मिला है। यूके की संसद ने किसे आयुर्वेद रत्न पुरस्कार दिया है? तो तनुजा नेसारी, तो तनुजा नेसारी को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार दिया है यूनाइटेड किंगडम की संसद के द्वारा। अगला प्रश्न है, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक यानी आईपीपी मई 2022 में कितने प्रतिशत बढ़ गया है, जबकि अप्रैल 2022 में यह सात दशमलव एक प्रतिशत था। ठीक है, तो अभी हाल ही में औद्योगिक उत्पादन सूचकांक जारी किया गया है, तो यह कितने प्रतिशत बढ़ा है दोस्तों? उन्नीस दशमलव छह प्रतिशत। कितना बढ़ा है? उन्नीस दशमलव छह प्रतिशत बढ़ा है। ठीक है, तो औद्योगिक उत्पादन सूचकांक मई 2022 में उन्नीस दशमलव छह हो गया है। कितना हो गया? उन्नीस दशमलव छह हो गया है। अप्रैल में कितना था? सात दशमलव एक प्रतिशत। ये जो आंकड़े हैं ये किसके द्वारा जारी किए गए हैं? तो दोस्तों राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा ये आंकड़े जारी किए गए हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर कुछ और पॉइंट डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में स्टार्टअप स्कूल इंडिया को किसने लॉन्च किया है? तो जो स्टार्टअप स्कूल इंडिया है इसको किसने लॉन्च किया है? गूगल ने लॉन्च किया है। ईबी मित्र मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? वेसकॉम ने लॉन्च किया है। ग्लोबल हेल्थ केयर कार्यक्रम को किसने लॉन्च किया है? बजाज आलियांज ने लॉन्च किया है। एस एम बी साथी उत्सव को किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों व्हाट्सएप ने लॉन्च किया है। तो ये सभी पॉइंट जो है नोट कर लें। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। 150 वनडे विकेट लेने वाले सबसे तेज भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है मोहम्मद शमी। यानी मोहम्मद शमी ने अभी हाल ही में वनडे में यानी ओडीआई में 150 विकेट लेने का कारनामा किया है और वो सबसे तेज भारतीय गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने 80 मैचों में 150 विकेट लिए हैं। इससे पहले अजीत अगरकर ने संतानवे मैचों में और जहीर खान ने 103 मैचों में 150 विकेट हासिल किए थे। ठीक है दोस्तों, क्रिकेट की बात आई है तो बीसीसीआई की बात जरूर आएगी। तो बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Board of control for cricket in India यानी बीसीसीआई। इसके अध्यक्ष कौन है? सौरव गांगुली। बीसीसीआई की स्थापना कब की गई थी? 1928 में। बीसीसीआई के सचिव कौन है? जय शाह हैं। बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। पुरुष हॉकी पुरुष टीम के कोच कौन है? तो दोस्तों पुरुष टीम के जो कोच हैं वो कौन है? राहुल द्रविड़। महिला टीम के कोच कौन है? रमेश पवार। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट जो है वो आप नोट जरूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान से सुनिएगा। केंद्रीय खान मंत्री प्रहलाद जोशी ने किस शहर में खान और खनिजों पर छठे राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा दिल्ली में। तो जो खान मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, उन्होंने खान और खनिजों पर छठवें राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन नई दिल्ली में किया है। ठीक है दोस्तों, उन्होंने ये कहा है कि साल 2024 के अंत तक 500 खदानों की नीलामी होने की उम्मीद है। इस कॉन्क्लेव का आयोजन आजादी का अमृत महोत्सव के एक पार्ट के रूप में किया गया है। दोस्तों केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने इस कॉन्क्लेव में विभिन्न श्रेणियों में राष्ट्रीय खनिज विकास पुरस्कार भी प्रदान किए हैं। दोस्तों यहां पर बात आई है कॉन्क्लेव की, तो कॉन्क्लेव कौन कहाँ हुए हैं, चलिए इस पर भी एक नजर डाल लेते हैं। जैसे हरियाली महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये दिल्ली में आयोजित किया गया है। भारत का पहला पशु स्वास्थ्य शिविर सम्मेलन कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है नई दिल्ली में।
ठीक है दोस्तों, तो ये पॉइंट जो है वो नोट करते जाइएगा। वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन कहाँ हुआ है? तो ये मुंबई में हुआ है। नाटो मैड्रिड शिखर सम्मेलन 2022 का समापन कहाँ हुआ है? तो स्पेन में हुआ है। जी सेवन की बैठक कहाँ हुई है दोस्तों? तो ये जी सेवन की बैठक जो है वो जर्मनी में हुई है। अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न इस लेक्चर का, ध्यान से सुनिएगा। लुइस एचेवेरिया अल्वारेज किस देश के प्रेसिडेंट थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो वह मैक्सिको के प्रेसिडेंट थे। किस देश के प्रेसिडेंट थे दोस्तों? मैक्सिको के। तो उनका अभी हाल ही में 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, यानी 100 साल उनकी उम्र रही है। ठीक है, 1970 से 1976 तक वो राष्ट्रपति रहे हैं। कहाँ के? मैक्सिको के। मैक्सिको की कैपिटल क्या है दोस्तों? मैक्सिको सिटी है। मैक्सिको किस महाद्वीप के अंतर्गत आता है? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के अंतर्गत आता है। अभी हाल ही में जोस एडुआर्डो डॉस सैंटोस का निधन हो गया है, तो वह किस देश के राष्ट्रपति थे? अंगोला के। भारतीय इंटरनेट के जनक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? ब्रजेंद्र के सिंघल। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट जो है वो नोट कर लीजिएगा, इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो उनके जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। सूर्य किरण अभ्यास भारत और किस देश के बीच होता है? त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन है? मिस इंडिया 2022 का खिताब किसने जीता है? तो इन तीनों प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें और शेयर कर दें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।